Hello friends, welcome to my channel Sami Khan TV. Friends, जैसे कि आपको पता होगा 17 मई से सऊदी गवर्नमेंट ने इंटरनेशनल फ़्लाइट को ओपन कर दिया है। अगर आप सऊदी आना चाहते हैं तो general authority of civil aviation की तरफ से एक बयान जारी किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि जो लोग इन चारों Corona Vaccine में से कोई एक वैक्सीन का सेकेंड डोज लगवा लिए होंगे उनको ही एयरपोर्ट से डायरेक्ट बाहर जाने की अनुमति होगी, नहीं तो उन्हें Saudi Arabia में सात दिन तक का क्वारंटाइन होना होगा, वो भी अपने पैसों से। और एक इम्पोर्टेंट बात कही गई है, जो लोग Corona Vaccine का सेकेंड डोज ले लिए हैं तो उनको ट्रैवल करने के बहत्तर घंटे के पहले अपने Saudi Arabia के Muqeem Website पे अपने वैक्सीन डिटेल्स को इंटर करके सबमिट करना होगा और उसका प्रिंट आउट रख के अपने पास रखना होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि कैसे Muqeem के वेबसाइट पे अपने वैक्सीन के डिटेल्स को सबमिट करेंगे। आप अपने मोबाइल से या लैपटॉप से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ सर्च बार में ये जो लिंक आपको दिखाई दे रहा है इसको टाइप करके आपको सर्च कर लेना है। लेकिन सबसे अच्छा है कि आप एक बार डिस्क्रिप्शन पे चेक कर लें, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप डायरेक्ट वहाँ से इस लिंक पे क्लिक करके आप Muqeem के वेबसाइट पे आ जाएंगे। तो चलिए हम सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको वैक्सीन रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन। तो इसके ऊपर आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये नेक्स्ट पेज पे चला जाएगा। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए कुछ कंडीशन दिए हुए हैं जो कि आपको अच्छी तरह से रीड कर लेना है। तो चलिए एक बार हम डिटेल्स में इसको अच्छी तरह से देख लेते हैं। फर्स्ट में यह कहा गया है कि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से ये वैक्सीन को अप्रूव किया गया है, जो कि है फाइजर बायोटेक का सेकेंड डोज आपको लेना है, two dose of the Oxford AstraZeneca vaccine, two dose of the Moderna vaccine और one dose of the Janssen vaccine. इन चारों वैक्सीन में से कोई भी आपको एक वैक्सीन का सेकेंड डोज लेके आना होगा। और दूसरे ऑप्शन में यह कहा गया है कि इसके वैक्सीन सर्टिफिकेट आपको अटेस्टेड चाहिए किसी भी हेल्थ ऑथराइज से, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से ऑथराइज हो। तीसरे में आपसे ये कहा जा रहा है कि आपको जो भी आप सेकेंड डोज लेंगे उसका कम से कम चौदह दिन का डिफरेंस होना चाहिए। चौथे में ये कहा जा रहा है कि आपका जो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट है उसको अपने पास में रखना है और किंगडम में लेके आना है। पाँचों में ये कहा जा रहा है कि आपको बहत्तर घंटे से पहले जब भी आप ट्रेवल करेंगे तो आपको बहत्तर घंटे से पहले ये सारे डिटेल्स को Muqeem के वेबसाइट पे इंटर करना है।
सातवें ऑप्शन में ये कहा जा रहा है कि 18 साल के कम उम्र के लोगों के लिए ये रजिस्ट्रेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन में आपको यहाँ पे अपना नेम देना है। नेम देने के बाद आपको नीचे पासपोर्ट नंबर देना होगा। आपको पासपोर्ट नंबर बिल्कुल करेक्ट देना है। इसके बाद आपको नीचे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है, जो डेट ऑफ बर्थ आपके पासपोर्ट पे मेंशन होगा। यहाँ से अपने डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है, डेट, ईयर और मंथ को। इसके बाद आपके नीचे यहाँ पे नेशनलिटी पूछी जा रही है कि आप किस कंट्री के सिटीज़न हैं, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि आप किस कंट्री के नागरिक हैं। अब आपसे पूछा जा रहा है अराइवल टाइप, आप कैसे आना चाहते हैं, बाई एयर या बाई रोड, जिसमें भी आप आना चाहते हैं वहाँ पे टिक करेंगे। अगर आप बाई एयर आ रहे हैं तो बाई एयर पे टिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे फ़्लाइट नंबर देंगे, कौन सी आप फ़्लाइट से आ रहे हैं उसका फ़्लाइट नंबर आपको यहाँ पे इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको अराइवल डेट देखने को मिलेगा, तो आप किस डेट को ट्रैवल करना चाहते हैं वो डेट आपको यहाँ पे मेंशन करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अराइवल डेस्टिनेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आप कौन सी जगह पे आ रहे हैं, जद्दा, रियाद, मक्का या मदीना, तो आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। तो इसके नीचे एयरलाइंस का ऑप्शन है कि कौन सी आप फ़्लाइट से आ रहे हैं, उस कंपनी का कौन सा नाम है, तो आपको यहाँ पे इंटर करना है। अब आते हैं मेन पॉइंट पे, वैक्सीन डिटेल्स आपको इंटर करना है कि आपने कौन से कंट्री से वैक्सीन लिया हुआ है, तो उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम अपना कंट्री सेलेक्ट कर ले रहे हैं। इसके बाद आता है यहाँ पे वैक्सीन टाइप, इन चारों में से कौन से वैक्सीन आपने लिया है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अब आता है कि आपने फर्स्ट डोज कब लिया था, वो आपको डेट, मंथ और ईयर सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। इसके बाद फर्स्ट डोज कंप्लीट होने के बाद सेकेंड डोज आपने कब लिया था उसका डेट देना है यहाँ पे। तो इस तरह से आपका फॉर्म पूरी तरह से भरा जाएगा। इसके नीचे आपको एक ऑप्शन आएगा I am not a robot, तो इसके ऊपर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद नीचे एक और आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ से ये आपसे पूछा जा रहा है कि जो भी आपने अपने डिटेल्स को इंटर किया है वो बिल्कुल सही है, तो इसके ऊपर आपको टिक कर देना है। नीचे आपको एक सबमिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे, आपका सारा डिटेल्स सबमिट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, वहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स आ जाएंगी। बस उसको आपको प्रिंट आउट करके अपने पास में रख लेना है।
ट्रैवल करते टाइम। तो होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताएं और वीडियो को जितना हो सके शेयर करें ताकि दूसरों को भी ये बेनिफिट मिल सके।